हेलो फ्रेंट्स वेलिकम टो आरेवर्ट ट्विटर्स नौ दिस दिश्टी बर्तिया और आज हम बात करें हैं 13 जुलाई 2021 से रिलेटेड जितने भी करेंट अफेस के वन लाइनर आंसर से हम सारे बारे बारी से डिसकस करेंगे है तो टिस फर्स्सक्राइबर कोरे शृी नगर समार्ट सीटी परियूजने का गातें किसक ने किया है य Hide ह learning इस इतनी बर खैने फिच्रींगर समार्ट सीटी प्रियुत्त अब बात जैसा की हम जानते皮स हैं किश्रींगर जमूयन कशमिर का कापिटल है नाओ कुछ नमबर टू किस स्पेस एजेंसी के आईसी इसेट टू उपग्रहे में अंटार्टिका मैल्ट वार्टर जीलो की खोच की गई है सो गाइस वी नो अबर्ट दा नासा नासा स्पेस एजेंसी आईसी इसेट टू सैटलाइट्स डिसकावर्ट दा अंटार्टिका मैल्ट वार्टर लेट्स सो वी नो अबर्ट दा नासा नासा के बारे में हम कुछ बाते करेंगे कुछ एक नए वीडियो के साथ इथोपिया देश के नए प्रधाल मंत्री कौन बने है सो वी केम दी नीव प्राइम मिनिस्टर अफ दी एथियोपिया कंट्री सो आंसर इज अभी हमत बने है नो कुछ नबर फोथ वाल्ड मलाला दिवस का मनाय गया सो वेन वाल्ड मलाला देश अभी तो आंसर इस 12 जुलाई नो कुछ नमबर फिफ विश्वी जनसंक्या दिवस जैसा कि हम जानते हैं इसकी थीम हमें याद अखना है इंपक्ट अफ दी कोविड-19 पेंडेमिक ऑन दी फर्टिलिटी किस राजी ने आधी वासियों के लिए नया विभाग बनाने की घोशना की है विच स्टेट अनॉंस दे क्रियेशन ओफ नियू डिपार्टमेंट फो दी ट्रैवल्स आंसर इस आसाम अब बात आसाम किये तो हमें पता होना चाहिए पाई के नोबाक जोकोविच ए नहुक रिएख दियू अब बात विम्लेंडन तो हमें पता होना चाहीँ विम्लेंडन की टैवल्स हमें टैनिस में नोने इंपोर्टेंट के याispिड हाना हमे। और विम्प्लेंड अंसर रिल्टिक कुछ इंपोर्टेंट सिंगल मेंस, सिंगल मेंस, जबल मेंस और डवल वॉमेंस के इंपोर्टेंट हम फॉर्म में और इंपोर्टेंट विनर्स की लिस्ट हम इसकस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में So guys, straight in with the Arabay Tutors Now question number 8, Twitter ने किसे भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है Who was appointed by the Twitter as a grievance officer in India So answer is Vinay Prakash Vinay Prakash को हाली में भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है Now question number 9, किस देश ने Copa America 2021 का खिताब जिता है So which country won the title of the Copa America 2021 So answer is Argentina Now question number 10, National Institute of International Technology ने Digital Banking Academy शुरू करने के लिए किस बैंक के साथ साज़ेदारी की है So guys we know about कि IIT tied up with the Axis Bank to start the Digital Banking Academy Now question number 11, किसने लोगों तक अपनी व्यापक पहुच के लिए नमो मॉवाइल एप ड्राइब लॉंच किया है So who launched the number of mobile app drive to reach but to the masses So answer is Ajay Bhatt Now question number 12, ICCR ने किस विश विद्याले में एक बंग बंधू चेयर स्थापिट किया है So ICCR इस्टैबलिज़ बंग बंधू चेयर इंविच सी उनिवरसिटी So answer is University of Delhi Now question number 13, किस देश के खिलाडी मेहमूद दुल्ला ने टेस्ट फॉर्मेट में सन्यास लेने की घोशना की है So which country player मेहमूद दुल्ला अनौंज़ इस रेटार्मेट फॉर्म देस्ट फॉर्मेट So answer is Bangladesh Now question number 14, पोलेंड देश में भारत की नई राजजूत के रूपे किसे ने उक्त किया गया So guys हमें पता होना चेयर कि नगमा मलीक Appointed as a new ambassador of the India to the country of Poland Now question number 15, माधो मोगे So guys हमें पता होना चेयर कि वह एक अक्टर हो अभी नेता है Important है याद रखना हमें Now question number 16, पेटी एम कंपनी के प्रेजिडेंट और प्रेजिडेंट से किसने इस्तिवा दिया है So guys we know about कि अमित नईयर थे President of the पेटी एम कंपनी अब इन्होंने resign कर दिया है Now question number 17, भारत ने किस देश को GI Tech प्राप्त फाजिल आम निरियात किया है So, बहरीन is a country, did India export the fossil mangos with the GI Tech So guys answer is, बहरीन याद रखना हमें Now question number 18, KVIC ने किस देश में खादी शब्द का ट्रेजिड मार्क पंजी करण हासिल किया So guys answer is, भूतान Now question number 19, किस ने विंब लेंड़न जूनियर पूरुष चेंपियनशिप का किताब जीता है Important याद रखना हमें, समीर बेनर जी Now question number 20, निर्मला सिता रमन्यन जुलाई 2021 में G20 वित्त मंत्रियों को कौन सी बैठक आयोजी कराई है So guys, जैसा कि हम जानते कि 3rd meeting GI 20 Finance Minister was organized by the निर्मला सिता रमन्यन जुलाई 2021 Important याद रखना में तिसरी बैठक हुई है Now question number 21, लॉंच पुस्तक दी रामायन ओफ श्री गुरु गौविन जी की किसने लिखी है So guys, हमें पता होना चाहिए कि बलजीत कोरने हाली में दी रामायन ओफ श्री गुरु गौविन जी लिखी है Important याद रखना है बलविन कोर So guys, हमें पता होना चाहिए कि according to the hunger virus multiplex report 2001, 11 people die of the hunger per minute Means हमें याद रखना है कि भूख से लोग हर मिनेट 11 लोग मर रहे हैं हमें याद रखना है अभी ही है, short हुई है Now question number 2-3, किस राज्जी ने अपना बोनालू पर्व बनाया है So answer is तेलंगाना, हाली में तेलंगाना state celebrated the बोनालू festival Important याद रखना है, अब बाद तेलंगाना की तो हमें पता होना चाहिए, capital of तेलंगाना is Hyderabad हाली में तेलंगाना आंध्रप्रदेश से लग हुआ है, पर तेलंगाना आंध्रप्रदेश मिलके इनकी capital लगती थी जिसे हमें ancient capital के नाम से भी जानते है, is Amravati Now question number two four, केंदर सरकार ने साव जनी के उद्धम विबाग को किस मंताले के अधिन किया है, so guys हमें पता होना चाहिए कि Ministry of Finance is the central government for the department of the public enterprises, important है याद रखना है हमें Ministry of Finance Now question number two five, किस राज़ी की चिराग reserve forest की जारबारी range में मकड़ीों की दो नई प्रजातियां पाई गई है, important है याद रखना है, कि हाली में आसाम के चिराग reserve forest, important है याद रखना, आसाम में है चिराग reserve forest, अब बात आसाम की तो हमें पता होना चाहिए, this pool, और इसमें दो नई species किस ने बैंकों को लंदन इंटर बैंक ओफ रेट लेवर को बंद करने की घोशना किये So guys, we know about RBI is announced to the closure of the London Inter-Bank Offer Rate is a lever to banks So, बात RBI की तो हमें पता होना चाहिए Capital of RBI is Reserve Bank of India and Headquarter of RBI is Mumbai यह organized की गई थी, यह organization किया गया था 1935 में अब इनकी प्रेजेंट से ही हो, जैसा कि हम जानते है, शक्ती 10 Important है यहाद रखने हमें, शक्ती 10 Now question number 27, किस ने England को हरा कर Euro Cup 2020 का किताब जीता है So, who won the Euro Cup 2020 titled by the Defeating England? So, answer is Italy Now question number 28, किस राज्जी में? देश का पहला, क्रिप्टोग्रेमिक उद्ध्यान इस्थापित किया गया So guys, we know about the first cryptographic garden अब बात cryptographic की तो हमें पता होना चाहिए Cryptographic का मतलब यहाँ पर है, कि different different flowers के हमें यहाँ पर designs मिलेंगे Petals मिलेंगे, different colors मिलेंगे, flowers के इसलिए हम वहाँ पर terminology यह हम बोल सकते हैं कि वनस्पति विज्ञान की हिसाब से यह botnical terminology हम cryptographic use करते हैं So guys, इसी के साथ इन्होंने नाम रखा है first cryptographic garden अब हमें जिरा की पता कि उत्राखंड को हम फूलो की घाटी भी कहते हैं इसलिए आप याद रख सकते हैं कि Cryptographic garden जो हैं यह फूलो की सुंदरता को लेकर उत्राखंड को बहुत ज़्यादा इन्होंने इस सीच के लिए famous किया है जिसे हम उत्राखंड को फूलो की घाटी भी कहते हैं अब बात उत्राखंड ही तो हमें पता होना चाहिए उत्राखंड की capital देहरा दून Now question number 29 किसने जागरिब में कोईशियाई और ग्रेट शत्राण्स टूर का खिताब जीता है So guys we know about कि Maxim Vechler Lagreve won the Koreshia Guard Grant Shatran's 2 title in the Jagreve Important है याद अखन है हमें Maxim Vechler Lagreve Now question number 30 Rajasthan सरकार ने किस शेहर में cyber police थाना खोलने की घोशना की है So guys we know about कि Rajasthan government announced the opening of the cyber police station in Jodhpur और भरतपूर Important है याद अखन है Jodhpur और भरतपूर में start कहने की घोशना की है Cybercell Now question number 31 किस ने Commonwealth Points of Light Award 2021 में नामित किया है So guys we know about कि Sayyad Usman Azhar Masuz is the Awarded with the Commonwealth Points of Light Award 2021 Important है याद रखना है Now question number 32 Nitin Katkari ने किस शेहर में भारत का पहला निजी तरली क्रत प्राकतिक गेस जिसे हम LNG भी बोलते है Liquid Nitrogen Gase सुविदा सहियत का उद्गाटन किया So guys we know about Nagpur is the city Nitin Katkari inaugurated the India's first private liquefied natural gas or LNG is the facility plant So answer is Nagpur अब बात Nagpur की तो हमें पता होना चाहिए Nagpur State of Mumbai में आता है And the capital of the Maharashtra is the Mumbai Now question number 33 State of Maharashtra के अंदर आती है Now question number 33 PK warrior का निरन हुआ वहा है प्रसित डॉक्टर हमें याद रखना है Now question number 34 Launch Pustak Terrace Garden Middle Lorda Namak Pustak यह भी याद रखना है Important है Now question number 35 Is the last question today किस राज्य में जन संक्या दिवास पर नहीं जन संक्या निती लागो करने की घोशना की गई So guys this is very most important कि Uttar Pradesh is the state Announce the implementation of the new population policy on the population day So answer is Uttar Pradesh अब बात Uttar Pradesh की तो हमें पता होना चाहिए Capital of Uttar Pradesh is Lucknow So guys this is all about today's 13 July 2021 current affairs I hope guys आज का वीडियो informative लगा होगा आपको प्लीज आप वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंग्स के साथ वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें फिर मिलते हैं नए इंफोर्मेशन के साथ Stay tuned with the ROI Tutors और आप अपने doubts मुझे comment section में बता सकते हैं Thank you so much for watching this video Your support is our power जे हिंद जे भादत धन्यवाद